हेलो दोस्तों नमस्कार होमेपेटिक टेच में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एक मेडिसिन के बारे में यानि कि एक दवा के बारे में जिसका नाम है दोस्तों आज हम लोग इस मेडिसिन के बारें पूपी जनकारी लेंगे कि यह मेडिसिन किस-किस रोग या फिर किस-किस बीमारी में घाम आता है लेकिन उससे पहले दोस्तों आप ये जान लिजे कि कोई भी मेडिसीन यानि कि कोई भी दवा किसी भी एक रोग में काम नहीं आती बल्कि वो एक से अधिक रोग या बीमारी में काम आती है इससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन को तमा दीजे ताकि आगे आने वाला अपडेट्स आपको मिल सके तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाश टक देखते रहें आपको दिरे दिरे सब कुछ मलूम हो जाएगा एक्स सिमसिफूगा क्यूँ दोस्तों आज हम इस दवा के बारे में पूरी जानकारी लेंगे इसके बारे में कहा गया है कि जिन औरतों को बार-बार मरा हुआ ही बच्चा होता है उन्हें गर्भा अवस्ता के तीसरे महीने से सिमिसिफ्यूगा Q, प्रती मात्रा 2 बून के हिसाब से रोज 1 मात्रा सेवन करने से निश्चे ही जिन्दा बच्चा पैदा होता है प्रितु स्राव के समय स्राव होने पर सभी लक्षनों का बढ़ जाना इस लक्षन में इस दवा का 1 एक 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 बून की मात्रा में प्रती 3 घंटे पर एक मात्रा का प्रयोग करना चाहिए शक्ति क्यू एक एक एक्स दोस्तों आपको और भी मिदिसिन के बारे में जानकारी या फिर अलग-अलग रोग या बिमारी के बारे बारे में जानकारी लेनी हो या फिर प्रीक अलग करने की दीया है आप होँसे देख सकते हैं दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरू किजिए गा और इस वीडियो को शेयर करना भूले ताकि आपके साथ साथ औरों को भी इस मेडिसिन के बारे में जनकारी मिल सके तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगली बार फीर होंगा एक नया वीडियो लेके तब तक के लिए बाए